नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य राजेश। Anokha sutra में आपका स्वागत है। आज मैं Anokha sutra में आपको एक बहुत विशेष, बहुमूल्य, उपयोगी सूत्र बताने जा रहा हूं, क्योंकि यह सूत्र ऐसा है जिसे आपने कर लिया तो समझिए कि आपने जीवन में आर्थिक, भौतिक क्षेत्रों पर, घरेलू सुख सुविधाओं पर, शारीरिक सुख पर विजय पा लिया। आधे विजय तो निश्चित पा लेंगे। जब तक बीमारी 60-70% नहीं बढ़ती तब तक आप डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। 50% तक बीमारी हो तो आदमी स्वस्थ महसूस करता है, उसे पता ही नहीं चलता है कि बीमारी है। जब बीमारी 90, 80, 90, 100% बढ़ते हैं तब पता चलता है बीमारी। ठीक इसी तरह जीवन में परेशानियां भी दिखती है। जब वह 50% को क्रॉस कर जाते हैं तब महसूस होता है कि परेशानी है। आज मैं आपको एक ऐसे महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूं जो देखने में तो सरल है और बहुत छोटा लगता है, लेकिन है चमत्कारी। कैसे? सबसे पहली बात आप जानें, जीवन में उतार चढ़ाव कैसे आते हैं। जीवन में जब भी उतार चढ़ाव आते हैं उसका मुख्य श्रेय आपके शनिदेव को जाता है। आपकी जन्म कुंडली में दशा अंतरदशा खराब हो उस पर भी जाते हैं, लेकिन जन्म कुंडली की बात नहीं हो रही है। तो कुछ ऐसे पहलू हैं जो आपके आर्थिक क्षेत्र को रोकता है, आपके घर में सुखों को हटाता है, कलह अशांति पैदा कर देता है, घर में शरीर में रोग उत्पन्न कर देता है। कुछ ऐसी व्यवस्था हो जाती है ग्रहों की जो आपके जीवन में उतार चढ़ाव शुरू हो जाते हैं। तो कौन ऐसे उपाय हैं, जैसे तीन उपाय एक साथ करना है। तीन हमेशा मैं इसलिए कहता हूं, ब्रह्मा विष्णु महेश। आपके उपाय में सबके लिए कुछ न कुछ छुपे हुए हैं। ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों के उपाय छुपे हुए हैं। इनडायरेक्ट वे में आप उसे समझ जाएंगे कैसे। इसलिए तीन उपाय हम जरूरी मानते हैं। जो भी उपाय करने के लिए देते हैं तीन उपाय। तीन उपाय से आपके घर में सुख शांति, घर की दरिद्री दूर हो जाएगी। कैसे?
आपने बहुत बार सुना है, लेकिन कभी आजमाया नहीं है। एक बार आजमा के देखें, चमत्कारिक काम करता है। क्योंकि पूरे नौ ग्रह को यदि कोई छोटे उपाय में संतुष्ट किया जा सकता है तो यही तीन उपाय है। पहला उपाय है, जब भी आप घर में सुबह सुबह जब भी रोटी बनाते हैं तो तीन रोटी निकाल के रख दे। तीन रोटी निकालना है तो सबसे पहले जाने, पहली रोटी जो आपने निकाला है उसे गाय के लिए निकाला है। सबसे पहली रोटी गाय को देना है, लेकिन खाली रोटी ना दे, उसमें कुछ मीठा डाल के दे, चीनी, गुड़, शक्कर, कुछ भी मीठा दे, थोड़ा डाल के दे। गाय को रोटी खिलाने से सूर्यदेव प्रसन्न होते हैं और सूर्यदेव आपके स्वास्थ्य, यश, मान सम्मान, प्रतिष्ठा, धन वैभव के मालिक हैं। एक बात हो गई। दूसरी रोटी किसे देना? दूसरी रोटी आप कौवे को दे। कौवे को क्यों देंगे? कौवे को जब रोटी देना है तो उसमें कुछ डालने की जरूरत नहीं है, आप ऐसे ही टुकड़े टुकड़े करके डाल दें। कौवा जब रोटी खाएंगे तो कौन प्रसन्न होंगे? आपके शनिदेव। क्योंकि जितनी भी जीवन में परेशानी, बाधा और रुकावट उत्पन्न करने वाले वो तो शनिदेव है। सफलता तो सूर्यदेव देते हैं, लेकिन रुकावट शनिदेव उत्पन्न करते हैं। जब शनिदेव को हम तुष्ट करते हैं, संतुष्ट करते हैं, तो सफलता देने वाले सूर्यदेव सफलता देना शुरू करते हैं और शनिदेव अपने रोक को, बाधा को रोक लेते हैं, तो हमें सफलता मिलने लगती है। सफलता के लिए यह दो उपाय जरूरी है। और तीसरी रोटी किसे दे? तीसरी रोटी कुत्ते को। आप यूं ही दे दें, कुत्ते को क्यों दे? इसके पीछे भी एक रहस्य है। सूर्यदेव को हमने प्रसन्न किया सफलता के लिए, शनिदेव को हमने प्रसन्न किया कि हमारे काम में जो विलंब हो रहे हैं, रुकावट उत्पन्न कर रहे हैं, उन्हें बंद कर दे, क्योंकि शनिदेव जब तक नहीं चाहेंगे आपके कार्य संपन्न नहीं होंगे, अंत अंत में जाके वह बाधित हो जाएंगे। तो फिर कुत्ते को रोटी क्यों दिया जा रहा है? कुत्ते को इसलिए रोटी दिया जा रहा है कि क्योंकि दो और भी बचते हैं, विघ्न, बाधा, उतार चढ़ाव उत्पन्न करने वाले राहु और केतु।
जो कुत्ते को रोटी देने से ही प्रसन्न हो जाते हैं। भैरव जी का सवारी है कुत्ता, तो राहुदेव प्रसन्न होते हैं। तो राहु केतु को प्रसन्न करने के लिए रोटी खिलाना कुत्ते को आवश्यक है। अब आपके एक कार्य है, उसमें सफलता देने वाले सूर्य है, उसको विलंब करने से रोकने वाले और उस कार्य को नहीं होने दे इससे रोकने वाले शनिदेव है, और उस कार्य में उतार चढ़ाव, विघ्न, बाधा, व्यवधान, शत्रुता, किसी तरह की रुकावट आवे, वो राहु केतु है। ये तीनों स्पष्ट संतुष्ट हो गए तो आपके कार्य संपन्न होना है। आपके घर में सुख आनी चाहिए, आपके घर में धन की वृद्धि होनी चाहिए, आपके कार्य कोई भी नहीं रुकने चाहिए, सब संपन्न होते जाना चाहिए। जीवन सुचारू रूप से चलता हुआ नजर आएगा इन तीन उपायों से। ये तीन उपाय बहुत अचूक और बहुत ही कारगर साबित होते हैं और लाभदायक होते हैं। इसे जरूर आजमावे और देखें और जीवन में लाभ ले। धन्यवाद।